हाय फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर के मोज लाइट के या फिर मोज एप्लीकेशन के अंदर MFC Selection कैसे करते हैं। तो दोस्तों मेरा मोज लाइट के अंदर MFC Selection हो चुका है बिल्कुल इजीली। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी यही चाहते हो कि मेरे को मोज लाइट से अर्निंग होनी स्टार्ट हो जाए तो दोस्तों आपको करना पड़ेगा सबसे पहले MFC Selection. जी हाँ दोस्तों, MFC Selection करने के लिए आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि आपको MFC Selection के लिए क्या करना होगा। तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज प्यारा सा कमेंट और एक लाइक करके जरूर जाना। तो दोस्तों वीडियो कर लेते हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से स्क्रीन पर।
तो दोस्तों जैसे ही सिंपली आप स्क्रीन पर आ जाते हो, स्क्रीन पर आने के बाद अब आपको सबसे पहले अपनी मोज लाइट को या फिर मोज एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना होगा। दोस्तों जैसे ही सिंपली मेरे पास मोज लाइट थी तो मैंने मोज लाइट को ओपन कर ली है। ओपन करने के बाद अब आपके सामने भी आएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। जी हाँ दोस्तों, अब आपको मैं बताऊंगा कि आपको MFC Selection करने के लिए आपको क्या करना होगा। तो दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर अपनी प्रोफाइल वाले आइकन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे सिंपली आप अपनी प्रोफाइल वाले आइकन पर आप क्लिक कर देते हो, क्लिक करने के बाद अब आपके सामने आएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। जी हाँ दोस्तों, आपको MFC Selection करने के लिए आपको करना होगा अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट। जी हाँ दोस्तों, अब आपको मैं बताऊंगा कि प्रोफाइल को कैसे कंप्लीट करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर एडिट प्रोफाइल वाले आइकन पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे सिंपली आप क्लिक कर देते हो, क्लिक करने के बाद अब आपके सामने आएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पर अपनी आईडी का नेम डालना होगा बिल्कुल यूनिक। जी हाँ दोस्तों, और आपको वर्ड दिए जाते हैं कि आपको इतने वर्ड के अंदर डालना होगा। जी हाँ दोस्तों, इससे ज़्यादा वर्ड अगर आप नहीं डाल सकते अपनी मोज लाइट के अंदर। और दोस्तों यही नेम आपको एट the rate लगा के आपको यहाँ पर डाल देना होगा, या आपको खाली ऐसे ही डाल देना होगा जैसे कि मैंने डाल रखा है। तो दोस्तों कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, बस आपको अपनी प्रोफाइल को पिचासी परसेंट या अस्सी परसेंट आपको कंप्लीट रखना होगा। तो दोस्तों ये वाले आपको दोनों स्टेप कंप्लीट हो जाते हैं। कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर डालना होगा अपना बायो। जी हाँ दोस्तों, आप अपने यूट्यूब चैनल का लिंक भी डाल सकते हैं, उससे भी कंप्लीट हो जाएगा आपका बायो। जी हाँ दोस्तों, अब आप बात कर लेते हैं मेल फीमेल यानी जेंडर। जेंडर की आपका जो जेंडर है आधार कार्ड में, वो आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना होगा। जी हाँ दोस्तों, आपको अपनी प्रोफाइल के अंदर एक भी गलती नहीं करनी। आपको अगर आप गलती कर देते हो तो दोस्तों आपके वॉलेट में केवाईसी होती है, केवाईसी होने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। तो दोस्तों आपको अपने अपने जेंडर सेलेक्ट करना होगा इस पर क्लिक करके। जैसे आप जेंडर को सेलेक्ट कर लेते हैं, करने के बाद आपके सामने आएगा डेट ऑफ बर्थ वाला ऑप्शन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी होगी जो आपकी आधार कार्ड में हो। जी हाँ दोस्तों, ये डिटेल्स वही डालनी है जो आपके आधार कार्ड में हो, सेम टू सेम वही डिटेल्स डालनी है आपको। आधार कार्ड की आपको डिटेल्स चेक करके यहाँ पर यानी डेट ऑफ बर्थ चेक करके आपको यहाँ पर फिल कर देनी होगी। अब बात आती है नंबर की। जी हाँ दोस्तों, जिस नंबर से आपने आईडी बनाई थी यानी क्रिएट करी थी, वो नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा। डालने के बाद अब आपको मैं बताऊंगा यहाँ पर आपकी जब प्रोफाइल कंप्लीट हो जाएगी, कंप्लीट होने के बाद अब आपको एक फॉर्म को फिल करना होगा। जी हाँ दोस्तों, और फॉलोवर आपके कितने होने चाहिए ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर फॉलोवर के लिए मैं आपको बता देता हूँ, आपको सुपरस्टार वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे सिंपली आप क्लिक कर देते हो, क्लिक करने के बाद अब आपके सामने आएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। जी हाँ दोस्तों, MFC Selection के लिए अप्लाई करने के लिए आपको ये टारगेट पूरे करने होंगे। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप ये टारगेट कर लेते हो, करने के बाद अब आपको एक फॉर्म को फिल करना होगा। तो दोस्तों ये फॉर्म आपको इसी वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है MFC live program live registered form. जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ से लाइव और MFC Selection के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि कितने फॉलोवर पर अप्लाई करना होगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर फॉलोवर भी शो कर जाएगा कि आपको कितने फॉलोवर पर आपको MFC Selection के लिए अप्लाई करना होगा, और वो टारगेट जो मैंने अभी दिखाया था वो भी आपको पूरा करके रखना होगा और अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट करके रखना होगा। जो दोस्तों मैं झूठ नहीं बोल रहा, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर इस बंदे ने यानी जो डेमो दिया है इसी तरह का दिया है, जिसमें आपको अपनी प्रोफाइल कंप्लीट करके तभी आपको MFC Selection के लिए अप्लाई करना होगा। दोस्तों एक डेमो और दिखा रखा है इसमें, इस तरीके से आपको शेयर प्रोफाइल करके यानी आपको शेयर करके लिंक कॉपी करके यहाँ पर अपना डालना होगा। दोस्तों सब चीज़ यहाँ पर बिल्कुल डिटेल्स के साथ बता रहा हूँ। तो दोस्तों आपको इसी तरीके से इस फॉर्म को फिल करना होगा। चलो अब फॉर्म को फिल कर लेते हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से। तो दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी mail को लॉगिन कर देना होगा इससे। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप लॉगिन कर देते हो, करने के बाद अब आपके सामने आएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। जी हाँ दोस्तों, अब आपको यहाँ पर इसी तरीके से कॉपी करके यहाँ पर अपना लिंक डालना है। कैसे करते हैं मैं आपको बता देता हूँ। अब आपको अपनी मोज लाइट के अंदर आ जाना होगा। जैसे सिंपली आप मोज लाइट के अंदर आ जाते हो, आने के बाद अब आपके सामने आएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। जी हाँ दोस्तों, इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पर शेयर, यहाँ पर अगर आपको यहाँ पर शो नहीं करता तो आपको यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद अब आपके सामने आएगा कुछ इस तरह का इंटरफेस। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको क्लिक करके यहाँ पर अपना लिंक कॉपी कर लेना होगा। जस्ट जी हाँ दोस्तों, जैसे आप कॉपी कर लेते हो, कॉपी करने के बाद अब आपके यहाँ पर फिल कर देना होगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जैसे आप फिल कर देते हो, फिल करने के बाद अगला जो ऑप्शन खुल करके आएगा वो खुल करके आएगा व्हाट्सअप नंबर। वो व्हाट्सअप नंबर डालना है जिस पे आप एक्टिव रहते हो। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि सिंपली मेरा ये व्हाट्सअप नंबर है, मैं इस पर एक्टिव रहता हूँ, तो मैंने यहाँ पर नंबर फिल कर दिया है। तो दोस्तों अगर आपको भी कुछ प्रॉब्लम आए तो दोस्तों आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पर आप कर सकते हो।
तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी? अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज शेयर और लाइक कमेंट करना तो बिल्कुल ही ना बोले। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, जिससे कि हर एक नई वीडियो के आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। दोस्तों अगर आपको मोज लाइट में कुछ भी प्रॉब्लम आती है तो प्लीज एक बार मेरे को कमेंट करके जरूर बताएं। तो thank you so much.